आज है संकष्टी चतुर्थी। किसी जगह पर तिल चतुर्थी बोलते हैं, किसी जगह पर इसको सकट बोलते हैं। बहुत सारे अलग-अलग नामों से इस त्यौहार को मनाया जाता है। हमारे यहाँ मेरी मम्मी तो बहुत करती हैं, क्योंकि वो बचपन से ही हम देखते आए हैं उनको, वो व्रत रखती हैं और फिर सूर्यदेव को जल चढ़ाती हैं। उसके अलावा तिल और गुड़ की पूजा करती हैं, गणेश जी की पूजा की जाती है और उनको तिल और गुड़ का भोग लगाया जाता है। इसके अलावा जो है वो क्या करती हैं, जैसे लड्डू बनाते हैं हमारे यहाँ, तरह तरह के लड्डू मम्मी तो बहुत तरह के बनाती हैं। लेकिन मेरे ससुराल में क्या है कि आ, मेरे ससुराल में जैसे मेरी सासू माँ जो हैं वो काफ़ी सारे फै, बड़ी फैमिली से हैं, तो वहाँ पे बाकी सब तो करते हैं, मम्मी ने कभी नहीं किया ये संकष्टी चतुर्थी का व्रत, ना कभी व्रत किया ना कभी पूजा की। तो उनकी तीनों बहुएं, मतलब जैसे कि सबसे छोटी मैं हूँ तो मतलब मैं भी नहीं करती, और जो मुझसे बड़े हैं वो भी नहीं करते। लेकिन हाँ, अभी जैसे कि मम्मी करती थी तो बस मैं इतना कर लेती हूँ, जैसे आज पता है कि चतुर्थी है तो आज के दिन जैसे सवेरे पूजा वूजा कर ली अच्छे से, उसके बाद में अपने लड्डू बना लिए हैं, गणपति जी को भोग लगा दिया। और वैसे तो शाम को तारों को जल चढ़ा करके व्रत खोलते हैं, लेकिन मैं व्रत नहीं रखती हूँ। तो पूजा वूजा तो कर ली है, ब्रेकफास्ट से भी फ्री हो गए हैं और अब बनाऊंगी लड्डू। और कोशिश करूंगी कि ये वीडियो आप तक आज ही पहुंचे और कल का वीडियो बिल्कुल भी मिस मत करना, क्योंकि कल आएगा बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग वीडियो, तो नोटिफिकेशन लगा करके रखिएगा, वो भी आप ज़रूर देखिएगा, हो सकता है आपके लिए हेल्पफुल हो। तो चलिए बनाते हैं लड्डू। और आज जैसे दिन में काम रहेगा, मैं बिज़ी रहूँगी, तो इसीलिए वैसे तो ज़्यादातर मैं ऐसे ही करती हूँ, ब्रेकफास्ट के साथ साथ ही अपना लंच प्रिपेयर कर लेती हूँ, क्योंकि मुझे रहता है कि मैं 11 बजे तक हर हाल में फ्री रहूँ। और अभी लंच भी प्रिपेयर कर लिया है, 10:30 तक मैं इन सभी कामों से फ्री हो जाती हूँ। लेकिन आज छुट्टी थी, मतलब छुट्टी मेरी क्लास की छुट्टी थी, तो जैसे कि मैंने आपको कल बताया ही था कि मैं क्लास अटेंड कर रही हूँ, एक नहीं इनफैक्ट दो अटेंड कर रही हूँ। तो एक तो मैंने अभी बीच में ही ब्रेक कर दी है, क्योंकि कोविड का आप सबको पता है, बाहर जाना इतना सेफ़ नहीं है। तो जो बाहर जाती थी मैं क्लासेस अटेंड करती थी, वो तो मैंने अभी ब्रेक लगाया हुआ है। क्या सीख रही हूँ वो आने वाले टाइम में आपको पता चलेगा। तो चलिए अभी मैं रेसिपी शुरू करती हूँ। लंच भी प्रिपेयर हो गया, धूप बहुत अच्छी निकली है आज। अब बनाते हैं लड्डू, मेरी कढ़ाई भी गर्म हो गई है। तो आज मैं आपके साथ में दो तरह के लड्डू शेयर कर रही हूँ, जो कि आप सर्दियों में बना सकते हैं। बहुत ही पौष्टिक भी हैं, बहुत ही हेल्दी हैं, बच्चों के लिए तो स्पेशली। तो पहले तरह के लड्डू के लिए ये नारियल का बुरादा लिया है मैंने लगभग दो कटोरी, और इसको हल्का सा रोस्ट कर लिया है। और इसके बाद में मैंने लिए हैं लगभग एक कटोरी तिल, और इनको भी हल्का सा रोस्ट कर लिया है। उसके बाद में मैंने ली है किशमिश। तो किशमिश आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग ले सकते हैं, आप चाहें तो इसके अंदर और भी ड्राई फ्रूट्स मिला सकते हैं, लेकिन किशमिश का टेस्ट जो है यानी कि रेजिन जो है इसका टेस्ट बहुत अच्छा आता है। तो मैंने यहाँ पर थोड़ी किशमिश ली है। उसके बाद में एक कटोरी ली है मैंने मूंगफली। तो मूंगफली को मैंने रोस्ट कर लिया है और रोस्ट करने के बाद में इस तरीके से कूट लेना है, हमें ग्राइंड नहीं करनी है, कूटना है, वो भी दरदरी सी, बहुत ज़्यादा बारीक नहीं होनी चाहिए, थोड़ी मोटी मोटी ही रहनी चाहिए। तो इस तरीके से ये देखिए सारी चीज़ों को मैंने यहाँ पर इस तरीके से मिक्स करके रख लिया है। अब बना रही हूँ गुड़ का पाग, या फिर इसको कहना चाहिए थोड़ा सा गुड़ को कैरामलाइज़ कर लिया है हल्का सा पानी डाल करके। जब वो अच्छे से कैरामलाइज़ हो गया तो ये जितना भी मेरा मसाला था वो मैंने गुड़ के अंदर डाल दिया है और इसको अच्छे से मिक्स करके गैस को बंद कर दूंगी। अब जब ये अच्छे से मिक्स हो जाएगा तो मिक्स करने के बाद में किसी और बर्तन में मैं इसको ट्रांसफ़र कर लूँगी और ट्रांसफ़र करने के बाद में इसको मैं गरम-गरम ही हमें इसके लड्डू बनाने हैं। ठंडा होने के बाद में ये जम जाएगा, तो इसलिए कोशिश करें बहुत ज़्यादा गर्म तो बनेंगे नहीं, लेकिन हाँ हल्के हल्के गर्म रहेगा, उससे पहले ही हमें इसके लड्डू बना लेने हैं।
Was beginning of love. You look so high, but you can't see enough. Just find it and take it, don't let regret it.
दोस्तों पहली तरह के लड्डू बन करके तैयार हो गए हैं, बहुत ही पौष्टिक, बहुत ही हेल्दी हैं और बच्चों को तो ये बहुत पसंद आने वाले हैं। चलिए दूसरे वाले भी बना लेते हैं। तो कई फ्रेंड मुझे पूछ रहे थे कि मैं घी कौन सा यूज़ करती हूँ, तो मैंने आप सभी को बताया था कि मैं घर का ही घी यूज़ करती हूँ, लेकिन कभी-कभी बाहर का भी ले लेती हूँ। तो उसमें मैं ये गोवर्धन घी यूज़ करती हूँ, मुझे तो ठीक ही लगा, बाकी आप लोग मुझे बताइएगा कि कैसा लगता है अगर आप में से कोई इसको यूज़ करता है तो। तो यहाँ पर दूसरी तरह के लड्डू के लिए मैंने लिए हैं लगभग आधा कटोरी से थोड़े से ज़्यादा तिल, और इनको मुझे रोस्ट करना है, डा-, डार्क ब्राउन नहीं करना है, हल्का सा इसका कच्चापन जो है वो निकल जाए। और रोस्ट करने के बाद में उनको कर लूँगी ट्रांसफ़र। इसके बाद में मैंने लिया है देसी घी, तो देसी घी लगभग दो कटोरी लिया है मैंने। और ये जो तिल हैं इनको मुझे हल्का दरदरा सा ग्राइंड करना है, और ग्राइंड बस हल्की सी मिक्सी चलानी है, बहुत ज़्यादा नहीं बारीक करना है क्योंकि इसका तेल निकल जाएगा फिर, तो इसीलिए हल्का सा दरदरा करना है इसको। और बस एक ही बार मिक्सी चला करके तुरंत से बंद कर देनी है, लगभग तीस, पच्चीस तीस सेकंड बस। तो इस तरीके से करके मैंने इसको बहुत ही दरदरा सा इसको पीस लिया है और इसको इसके बाद में एक अलग प्लेट में मैं ट्रांसफ़र कर रही हूँ। अब इसके बाद में जो हमने घी गरम करने के लिए रखा था उसके अंदर मैं करूँगी थोड़े से बादाम फ्राई। बादाम को फ्राई करते समय इस चीज़ का ध्यान रखना है कि ये जलने नहीं चाहिए और हल्की आंच पर इसको हमें फ्राई करना है। अब इसको हम रख देंगे बिल्कुल ठंडा करने के लिए अलग, और जो बचा हुआ घी था उसके अंदर हम डालेंगे लगभग डेढ़ कप आटा।
तो आटा देखिए इस तरीके से जो भी बाउल ले रहे हैं उसी बाउल का हमें नाप लेना है और घी उसके अंदर इतना होना चाहिए कि जब हम दबा करके देखें तो उसके अंदर घी दिखे। यानी कि कहने का मतलब है इसके अंदर घी थोड़ा ज़्यादा करके डलेगा और इसको बिल्कुल स्लो टू मीडियम गैस पर हमें भूनना है आटे को और बिल्कुल अच्छे से भूनना है, जलना नहीं चाहिए, इस चीज़ का ध्यान रखना है। और अब ये जो हमारे पास बादाम हमने फ्राई किए थे, जब ये ठंडे हो गए तो इसको भी हमें दरदरा पीस लेना है। मोटा मोटा पीसेंगे या दरदरा पीसेंगे वो आपकी अपनी चॉइस है, लेकिन मैंने इस तरीके से पीसा है। तो इस तरीके का होना चाहिए कि थोड़े बहुत टुकड़े भी आएँ और थोड़ा बहुत पाउडर भी लगे। वो पीसने के बाद में मैंने इसके साथ में डाल दिया तिल, किशमिश और जो हमारी इलायची थी, थोड़ी सी मैंने इलायची का पाउडर भी कूट करके, यानी इलायची को कूट करके उसका पाउडर बना लिया है और वो भी इसमें मिला लिया है। इलायची पाउडर पूरी तरीके से ऑप्शनल है, अगर आपको नहीं पसंद तो आप ना भी डालें, बट इसके अंदर खुशबू बहुत अच्छी आती है। और इस सब को मैंने अलग रख दिया है और अब जो हमारा आटा था उसको बिल्कुल सिम फ्लेम पर मैं भून रही हूँ। और आप देखेंगे कि जब इसको हम दबा दबा करके देखेंगे और इसके अंदर से घी भी निकलेगा और जब इसकी पहचान है पूरे घर में खुशबू आ जाए, इसका मतलब आपका जो आटा है वो अच्छे से भून चुका है और काफ़ी थिक भी हो जाएगा और साइड से बर्तन को छोड़ेगा, चिपकेगा नहीं बर्तन में। तो आप उसको ठंडा करने के लिए रख दें अलग, बिल्कुल गैस से उतार करके ठंडा करने रख देंगे। और अब हम बनाएंगे थोड़ा सा गुड़ को कैरामलाइज़ करके एक छोटा सा पाग। तो इस तरीके से मैंने थोड़ा जितना भी मीठा चाहिए होता है हमें उतना मैंने गुड़ ले लिया है, उसको टुकड़ों में पीस करके मैंने इस तरीके से बिल्कुल सिम फ्लेम पर इसको मैंने पिघलने तक चलाती गई हूँ और हल्का सा पानी डालना है जिससे कि हमारा ये गुड़ जो है वो जले नहीं। अब जब ये बिल्कुल कैरामलाइज़ हो जाएगा तब मेरा ये आटा भी थोड़ा सा ठंडा हो चुका है और भुन चुका है, गुड़ भी कैरामलाइज़ हो गया है। तो इसको अब मैं आटे के अंदर जितना भी मेरा ये सामान था ना, इसको मैंने इसके अंदर मिक्स कर लिया है। पूरा अच्छे से मिक्स करना है आटे के अंदर जो भी हमारा सामान था। अब इसके बाद में थोड़ा-थोड़ा करके मुझे गुड़ का पाग जो है वो इसके अंदर डालना है और अपने जो लड्डू के मिक्सचर है उसको मिक्स करते जाना है। एक साथ इसलिए नहीं डालेंगे कि हमें जो मिठास है उसका भी पता चल सके, दूसरी चीज़ ये कि कितना लिक्विडी है उसका भी पता चल सके। हालांकि हमने इसमें घी डाला है और गुड़ का है तो हेल्दी भी है और ठंडा होने के पास बाद में ये जम जाएगा, लेकिन फिर भी थोड़ा-थोड़ा करके डालें और इसको इस तरीके से मिक्स करते चलें। अब पूरा मैंने इस तरीके से गुड़ इसके अंदर मिक्स कर दिया और अब ये मैंने दूसरे बर्तन में ट्रांसफ़र कर लिया। और ये देखिए, काम करते करते मेरी आदत है हैंड टू हैंड थोड़े बर्तन क्लीन करते जाने की, जिसकी वजह से किचन मैसी भी नहीं होती है और अच्छा लगता है काम करने में भी। और मैं यहाँ पर बना रही हूँ साथ ही साथ थोड़ा सा कस्टर्ड, क्योंकि डॉटर की फरमाइश थी।
Like that. Feel Like, feel like, feel like that. Feel like that. Lay your arms around me and stay with me. Feel like that. Lay your arms and stay with me, baby.
लड्डू बन करके तैयार हो गए हैं और पहले लड्डू आप सबके लिए इसको टेस्ट करके <laughs> बताइए कैसे बने। मैं भगवान जी को भी भोग लगाने के लिए जा रही हूँ अभी और इसके बाद में इसको रिफिल करके रखूँगी, फिल करके रखूँगी इसके अंदर और अब ये दो दिन में साफ़ हो जाएगा। तो मैं अब बस जा रही हूँ ये वीडियो एडिट करने के लिए, जिससे कि आप सबके पास में ये वीडियो आज ही पहुँचे और आप आज ही इनको ट्राई करके देख सको। और आज के दिन बनते हैं लड्डू बहुत ज़्यादा, ज़्यादातर हमारी तरफ तो सभी घरों में बनते हैं। तो आप में से कौन-कौन बनाते हैं मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। फिलहाल आज का वीडियो इतना ही था, आशा करती हूँ आपको पसंद आया होगा। अगर कुछ भी अच्छा लगा ना तो इसको लाइक ज़रूर कीजिएगा। मैं आपसे जल्दी मिलूंगी एक नए और इंटरेस्टिंग वीडियो में, तब तक के लिए बी हैप्पी बी एक्टिव, अपना ख्याल रखिए और मस्त रहिए। Bye bye.
Me, make me your shining star. Giving, receiving, changing, believing. Only.